हमें एक स्पेसिफिक इंपुट मिली जिसमें हमें ये पता लगा कि जैशे मुम्मद ड्रोन के जरीए एक पेलो ड्रॉप करने वाला है अखनूर के पास में इस स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन पे जम्मू और किश्मीर पुलीस की टीम एक वहां गई और उन्होंने वहां पे अंबुश लगाया और तक्रीबन एक वजे रात को एक ड्रोन नजर आया जिसने पेलोड को ड्रॉप करने के लिए हाइड नीचे की जिस वकत वो नीचे आया पुलीस टीम ने उस पे फाइरिंग की और ड्रोन को नीचे मार गिराया ड्रोन के साथ एक पेलोड था जिसकी जिसका वजन तक्रीबन पांच किलो था और जो बहुत अच्छे तरीके से पैग्ड था उस पे एक आईडी थी जो तक्रीबन तयार हालात में थी सिर्फ तार जोड़के उसको प्लेस करने की जरूरत थी और वो आईडी में धमाका हो जाता ड्रोन की जो एक प्रिलिम्नरी अनालिसिस की गई है जिस पे ये बात सामने आई है कि वो एक हेक्जाकॉप्टर है छे उसके पंके हैं वहाँ पे उस पे फ्लाइट कंट्रोलर है जी पीएस लगा हुआ है और और इंटरेस्टिंग्ली उस ड्रोन की जो फ्लाइट कंट्रोलर है उसका जो सीरियल नंबर है और जो एक साल पहले ड्रोन कट्वा में गिरा था उसका सीरियल लंबर दोनों में सिर्फ एक डिजिट का फर्क है जो यह दिखाता है कि ड्रोन पार में जो तंजीम है इनों ने एक ही सीरीज के कई फ्लाइट कंट्रोलर्स लिये हैं और मुक्तलिफ ड्रोन्स में लगाके वो भेजते रहते हैं जो प्रिलिम्नरी जानकारी मिली है वो ड्रोन एक एसेंबल ड्रोन है कुछ पार्ट चाइना के हैं कुछ पार्ट तैवान के हैं कुछ होंकों के हैं का सब को मिला के ड्रोन बनाया गया है, दूसरी और एक इंट्रिस्टिंग बात यह है इसमें कि ड्रोन का जो पेलोड गरता है नीचे उसको एक स्ट्रिंग के जरीय गिराया जाता है और वो जो स्ट्रिंग है उसकी जो नभीयत है वो तक्रीबन जो एरपोर्ट में जो क्रेटर था जो बॉम का क्रेटर था वहां से जो धागे बरामद हुए थे उसकी नवियत और इसकी जो स्ट्रिंग की नवियत है सेम है इससे लगता है कि एरपोर्ट ये कन्फर्म होता है कि एरपोर्ट पे भी जो पेलोड ड्रॉप हुआ था वो भी ड्रोन के जरीए ड्रॉप हुआ था जो कठुआ में जो ड्रोन ड्रॉप हुआ था उसकी डिटेइड अनालिसिस हुई थी तकरीवन बीस किलोमेटर लाइन ऑफ साइड की इसकी डिस्टेंस ट्रेवल करता है ये ड्रोन पेलोड कैपैस्टी दस से बारा किलो मैक्सिमूम जा सकता है जैसे जैसे पेलोड कैपैस्टी बढ़ती है उसकी रेंज कम होती है अगर पेलोड कैपैस्टी एक या डेड़ किलो है तो उसकी रेंज बढ़ जाती है पहले जो AK-47 वगरा गिराए गए थे वो तक्रीबन 12 से 13 किलोमिटर की रेंज पर गिराए गए थे आपको मैं ये बदा दूँ कि पिछले डेड़ साल में जितने भी ड्रोन सॉटिज आई हैं उनके जरिये जो वेपन्स ड्रॉप किये गये हैं उनको मुफ्तलिफ इंटेलिजेंस इंपुट्स के द्वारा उनमें काफी भारी मात्रा में अभी तक अतियार और असला बरामद हुआ है जिसमें 16 AK-47 पिछले डेड़ साल में जितनी भी ड्रोन सॉटिज आई हैं 16 AK-47 ब्राइफल बरामद हो चुके हैं तीन M4 यूस मेड़ राइफल बरामद हुए हैं 34 पिस्टल बरामद हुए हैं 15 ग्रेनेड बरामद हुए और 18 आईडी जिसमें की 15 चोटे आईडी और 3 बड़े आईडी ये बरामद हो चुके हैं साथ ही साथ एक दो ड्रोन सॉटिज ऐसी भी थी जिसमें की करेंसी भी उन्होंने ड्रॉप किया था चार लाख रुपए अभी तक बरामद हुए हैं तो इस ड्रोन के गिराने से हमें उमीद है कि एक बहुत बड़ा हादसा जो जम्मू में हो सकता था जो की एक आईडी दमाके के द्वारा किया जा सकता था उसको रोक दिया गया है और साथ ही साथ आगे कि कुछ ड्रोन जॉटी जो इस ड्रोन के जरीए होते उन पर भी रोक लगी है आईडी लगी नहीं थी यह आईडी ड्रोप हुई थी अच्छे पैकिंग के जरीए इसको किसी ने आके उठाना था और उठा के कहीं प्लेस करना था उसके उठाने के पहले हमने इस ड्रोन को मार किराया हमने इंतजार किया उसका जो की शाहिद वो प्रस्पेक्टिव जो ड्रोन जो आईडी लेने आने माला था लेकिन वो हम वहां पर आया नहीं